नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका, मैं हूँ आपके साथ जोतिश गुरू शिरोमनी सचिन, मित्रो, कैसी है आपके नक्षत्रो की चाल, कौन-कौन से ग्रहे अपनी चाल बदल रही हैं, कौन से ग्रहे अपना राशी परिवर्तन कर रहे हैं, आईए अब जान लेते हैं भावना बहुत अधिक है, शुबरंग होगा लाल, आज गाए को ज्वार खिलाएं, व्रशब राशी, आज अपनी बात पर आप कायाम रहें, आज आपके प्रियमित्र से मुलाकात होगी, आज जगडे से नुकसान हो सकता है, शुबरंग है आपके लिए हराब, आज अपन समान इस्तरी के चरनिस पर्श अवश्य करें, करकराशी की बात कर लेते हैं दोस्तों, दामपत्य जीवन में कहीं न कहीं कटुता खत्म होगी, मधुरता आएगी, आपने वहन का स्वपन पूरा होगा, मान सबमान की प्राप्ती भी आपको होगी, शुबरंग है आपके लि मरून आज जरूरत मंद पेशेंट्स को जो मरीज हैं उन्हें दवा का दान करें, कन्यराशी की बात करते हैं, आज अपना भेत, अपना क्लू किसी को ना दें, अचानक नुकसान से आप बच जाएंगे, जीवन साथी का भरपूर आपको सहयोग मिलेगा, शुबरंग है आस परिवार में कलह ना करें, शुबरंग है आसमानी, आज बड़े बुजरुगों के चरण इसपर्श जरूर करें, प्रिश्यक राशी, आज छोटी आतरा का योग बना हुआ है, प्रेम प्राप्ती में आज मुश्किले आएंगी, अपने ग्रोध पर अपने गुस्से पर का हाई दे रहा है, धन खर्च पहले से बढ़ेगा, शुबरंग है आपके लिए नारंगी, आज एक पका हुआ पपीता दान कर दीजिए, मकर राशी, आज मित्रों से कोई बात ना चुपाएं तो अच्छा है, जरूरत पर परिवार का साथ दें, रिष्टों में मधूरता आ हाईगी, शुबरंग है आपके लिए जामुनी, आज थोड़ा सा केसर शिवलिंग पर जरूर अर्पित करें, कुम्बराशी की बात करते हैं, रुका हुआ व्यापार आज चलने लगेगा, नौकरी की सभी परिशानिया खत्म होंगी, माता पिता की सला जरूर लें, शुब बंदों की खटास खत्म होगी, शुबरंग है सुनेरी, आज अपने माता पिता को मिठाई जरूर खिलाएं, उनका आशिरवाद जरूर लें, तो मित्रों ये तो था आज का देनिक राशी फल, कल के देनिक राशी फल को लेकर, आपके समक्ष इसी मंच के माध्यम से हम हाज जुड़े रहे हमारे साथ, दीजिये मुझे इचाज़त, नमस्कार